बढ़ती हुई महंगाई और घटती हुई कमाई को देखकर मुझे आधार कार्ड की नहीं बल्कि उधार कार्ड की ज़रूरत महसूस हो रही है। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है। और आज हम चर्चा कर रहे हैं रॉबर्ट टी कियोसाकी की book rich dad poor dad की। सच में रॉबर्ट टी कियोसाकी की ये बुक तब भी उतनी ही प्रासंगिक थी, उतनी ही रिलेवेंट थी जितनी कि आज महंगाई हमेशा ही बढ़ती आई है। चीज़ें महंगी होती आई हैं, दाम बढ़ते आए हैं। उसके पीछे का कारण, उसके पीछे की सोच क्या है और ये महंगाई है क्या, कैसे बढ़ती है, इसके बारे में रॉबर्ट टी कियोसाकी के रिच डैड बहुत अच्छे से समझाते हैं। वो कहते हैं कि जितना ज़्यादा हम पैसे कमाते हैं उतना ही ज़्यादा उसे खोने का डर हमारे अंदर बढ़ता जाता है। पैसे के साथ जो डर आता है, पैसे के साथ जो लालच आता है, वही हमें पैसे के पीछे भगाता है, वही हमें पैसे का गुलाम बनाता है। हमें ये समझने की ज़रूरत है कि इस लाइफ के ज़रूरतों में हम सब बंधे हुए हैं। हम सब अपने परिवार को चलाने के लिए, अपनी डेली नीड्स पूरी करने के लिए, अपने शौक़ पूरे करने के लिए दिन पर दिन पैसे के पीछे भागते रहते हैं। धीरे धीरे ज़्यादा पैसा कमाने की इच्छा करते रहते हैं। पैसा कमाना गलत नहीं है, पर पैसे कमाने के पीछे की नीयत उसका सही होना ज़रूरी है। पर वो नीयत ही है जो इस समाज में महंगाई बढ़ाती है और वो नीयत ही है जो समाज में डिसबैलेंस पैदा करती है। एक छोटे से एग्जाम्पल से इस बात को समझा जा सकता है कि एक डॉक्टर जो अपने परिवार को खुशी देना चाहता है, अपनी फीस बढ़ा देता है। उसकी फीस बढ़ने की वजह से सारी मेडिकल फैसिलिटीज़, स्वास्थ्य सुविधाएं सब महंगी हो जाती हैं। अब इससे गरीब लोगों को ज़्यादा नुकसान पहुंचता है, इसीलिए गरीब लोगों को स्वास्थ्य अमीर लोगों से ज़्यादा बुरा होने लगता है। अब क्योंकि डॉक्टर ने अपनी फ़ीस बढ़ा दी है, इसलिए लॉयर ने भी अपनी फ़ीस बढ़ा दी। लॉयर ने अपनी फ़ीस बढ़ा दी तो स्कूल टीचर ने अपनी तनख्वाह बढ़ाना चाहते हैं, और ये सिलसिला बस यूं ही चलता रहता है। जल्दी अमीर और अमीर और गरीब और गरीब होता जाता है, और इतना बड़ा अंतर इन दोनों के बीच आ जाता है कि सोशल डिसबैलेंस पैदा हो जाता है। रिच डैड की बात सुनकर रॉबर्ट टी कियोसाकी ने उनसे पूछा, डैड, क्या कीमतें बढ़नी नहीं चाहिए? इस पर रिच डैड ने जवाब दिया, अच्छी तरह से चल रही सरकार और शिक्षित समाज में तो नहीं बढ़नी चाहिए, कीमतें दरअसल कम होनी चाहिए। जाहिर है कि केवल ऐसे सिद्धांतों में होता है, आइडियली ऐसा होना चाहिए।
पर प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता। कीमतें अज्ञान से पैदा हुए लालच के कारण होती हैं। जैसा कि मैंने तुमको बताया, अगर Schools में मनी के बारे में, पैसों के बारे में सिखाया जाता तो लोगों के पास ज़्यादा पैसे होते और बाज़ार की कीमतें भी कम होती। ये सब कुछ इंटर रिलेटेड है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ। पर हमारी सोसाइटी में सिर्फ पैसे के लिए काम करना सिखाया जाता है, पैसे की ताकत का इस्तेमाल करना नहीं सिखाया जाता। और इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि पैसे से जुड़े ऐसे किसी भी मुद्दे पर दिमाग से सोचने की ज़रूरत है। इसके आगे रॉबर्ट टी कियोसाकी अपने रिच डैड से पूछते हैं कि डैड, आप बहुत देर से कह रहे हैं कि दिल से मत सोचो, दिमाग से सोचो। आखिर दिल से सोचने और दिमाग से सोचने में क्या फ़र्क है? इस पर रिच डैड उन्हें समझाते हैं, देखो, मैं ये बात अक्सर सुनता हूँ कि हर आदमी को काम करना पड़ता है या फिर अमीर लोग दूसरों के पैसे मार लेते हैं। मेरी सैलरी बढ़नी चाहिए, मैं इस काम से खुश नहीं हूँ, मैं दूसरी जगह जॉब ढूंढ लूँगा, वगैरह वगैरह। पर अगर हम ध्यान से देखें तो ये सारी बातें भावनाओं में बहकर कही गई हैं, ये सारी बातें इमोशनल होकर कही गई हैं और अक्सर भावनाओं में बहकर हम जो भी डिसीजन लेते हैं सिर्फ हमें नुकसान पहुंचाता है। तो बात को समझो, जब कोई डिसीजन लो दिमाग से लो, जल्दबाजी मत करो और हाँ, पर जल्दी करो। बस इसी तरह से मन लगाकर काम करते रहो, तुम्हारा जो दिमाग है वो तुम्हें जल्द से जल्द कुछ ना कुछ ऐसे तरीके बता ही देगा जिससे तुम ज़्यादा कमा पाओगे, ऐसी चीज़ें देख पाओगे जो दूसरे लोग नहीं देख पाते। मौका उनके नाक के नीचे होता है, अवसर उनके पास होता है, सामने होता है, पर वो उसे पहचान नहीं पाते। पर अगर तुम दिमाग से काम लोगे तो तुम उसे पहचान पाओगे, मौक़ों का फ़ायदा उठा पाओगे और ज़िंदगी में आगे बढ़ पाओगे।